नमस्कार, BYJU'S Government Exams Prep channel में आप सभी का स्वागत है। और आज हम 7 जून के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। ये सारे Current Affairs आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो बैंकिंग के एग्जाम हो, एसएससी के एग्जाम हो या फिर अदर गवर्नमेंट एग्जाम हो, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली Current Affairs. आइए सबसे पहले नेशनल Current Affairs के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। और यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आया है जिसका शीर्षक है India slip two spots to rank 117 on 17 Sustainable Development Goal adopted as 230 agenda. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा 2015 में 17 Sustainable Development Goals तय किए गए थे और यहाँ पर 2030 तक जो भी यूनाइटेड नेशन के सदस्य देश हैं जिनकी संख्या 193 है, उन्हें इन 70 गोल्स के ऊपर काम करना था। और इसी को लेकर के यूएन के द्वारा हर साल एक रिपोर्ट जारी की जाती है कि कौन से देश जो है वो इन 17 Sustainable Development Goals के ऊपर कितना काम कर रहे हैं। और यहाँ पर जो इस बार का रिपोर्ट आया है उसमें भारत की जो रैंकिंग है वो 2 पायदान नीचे चली गई है और फिलहाल भारत की रैंकिंग है 117 यानी कि 117। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है क्योंकि ये 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल यूनाइटेड नेशन के द्वारा तय किए गए थे ये हमारे देश के विकास के लिए बहुत ही जरूरी है। अगर हम यहाँ पर निचले पायदान पे जाते हैं, इसका मतलब है कि ये जो 17 गोल तय किए गए हैं उसे हम 2030 तक पूरा नहीं कर पाएंगे, जिससे हमारे देश के विकास को भी बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा। तो आपको याद रखना है कि भारत की रैंकिंग इस साल कितनी है, तो वो है 117। और यहाँ पर कहा गया है कि 2 अंकों का यहाँ पर क्या है, गिरावट आया है भारत की रैंकिंग में, यानी कि जो भारत का जो प्रीवियस रैंकिंग था वो था 115। और यहाँ पर इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत के द्वारा जो एसडीजी 2 है, जिसमें कहा गया है ending hunger and achieving food security, वहां पर भारत के द्वारा जो है काफी कुछ नहीं किया गया, उसके कारण भारत की रैंकिंग में कमी आई है। यहाँ पर एसडीजी 5 जिसमें अचीविंग जेंडर इक्वलिटी के बारे में बातें कही गई है, यहाँ पर भी भारत का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है। और एसडीजी 9 जिसमें promoting inclusive and sustainable industrialisation and fostering innovation उसकी बात की गई है, यहाँ पर भी भारत का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है। यानी कि एसडीजी 2, एसडीजी 5 और एसडीजी 9 में खास करके भारत का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहने के कारण भारत की रैंकिंग में 2 अंकों का गिरावट आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर भारत की रैंकिंग 115 थी पहले और हम 2 पायदान पीछे खिसक कर 117 पर आ गए हैं। और आपको याद रखना है कि ये कौन-कौन से लक्ष्य हैं जिसकी पूर्ति भारत नहीं कर पा रहा है, जिसके कारण जो है उसकी रैंकिंग में गिरावट आई है। यहाँ पर कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा दिया गया है, आइए उसे भी देख लेते हैं। यहाँ पर कहा गया है कि India rank below 4 South Asian country, जो हैं भूटान, नेपाल, श्रीलंका एंड बांग्लादेश। यानी कि जो 4 साउथ एशियन कंट्री हैं जो कि हमारे पड़ोसी भी हैं, यानी कि भूटान, नेपाल, श्रीलंका और बांग्लादेश से भी हम पीछे चले गए हैं। और यहाँ पर भारत का जो ओवरऑल एसडीजी स्कोर है वो है 61.9 आउट ऑफ 100, यानी कि 100 में हमें जो है 61.9 अंक मिले हैं। यहाँ पर अगर आप जितना 100 के नज़दीक रहेंगे, इसका मतलब है कि 2030 तक जो है आप ये जो 17 गोल हैं उसे अचीव करने में सफल हो जाएँगे। अगर किसी कंट्री का स्कोर 100 में 100 है, इसका मतलब ये होता है कि 2030 तक जो है वो कंट्री सारे के सारे जो गोल हैं, 17 गोल हैं, उन्हें अचीव कर लेगा। यहाँ पर भारत का स्कोर है 61.9, जो कि खराब ही माना जाएगा। यानी कि जो गोल तय किए गए हैं यूएन के द्वारा उसे हम 2030 तक प्राप्त नहीं कर पाएँगे अगर हमने अपने स्कोर में बढ़ोतरी नहीं की तो। यहाँ पर जो है एक और इंपॉर्टेंट न्यूज आया इसी रिपोर्ट में और कहा गया कि India rank 168 out of 180 country in terms of EPI. यहाँ पर ईपीआई का मतलब होता है एनवायरमेंटल performance index, यानी कि एनवायरमेंटल performance index में भी हमारी रैंकिंग उतनी अच्छी नहीं है। और यहाँ पर जो भारत की रैंकिंग है वो 168 है आउट ऑफ 180 कंट्री। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि 180 देशों में हम 168 आ रहे हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें एनवायरमेंटल performance index की, which is calculated on various indicators including environmental health, climate, air pollution, sanitation and drinking water, ecosystem service and biodiversity. तो इन सभी चीजों को ध्यान में रख करके एनवायरमेंटल performance index तैयार किया जाता है यूएन के द्वारा, और यहाँ पर भी जो है हमारा जो प्रदर्शन है वो सही नहीं है। तो इन डेटास को आप याद रखेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, यूएन के द्वारा निकाला जाता है। एसडीजी को लेकर के जो भी न्यूज आता है वो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप जो भी मैं आपको रैंकिंग, तो जो भी मैं रैंकिंग आपको यहाँ पर बता रहा हूं आप उसे ध्यान में रखेंगे। यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात कही गई है कि India rank was 172 in the environmental health category.
Which is an indicator of how well countries are protecting their population from environmental health risk. तो यहाँ पर भी हमारा प्रदर्शन जो है अच्छा नहीं है और यहाँ पर इन्वायरमेंटल हेल्थ कैटेगरी में भारत की जो रैंकिंग है वो है 172। और ये जो इन्वायरमेंटल हेल्थ कैटेगरी है वो ये बताता है, वो इंडिकेटर है कि how well countries यानी कि हमारा देश कितने अच्छे तरीके से अपनी जनता को जो है इन्वायरमेंटल हेल्थ रिस्क से बचा रहा है। यहाँ पर एक और बात कही गई है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि India rank 148, 21 position behind Pakistan which was at 127th position in the category of biodiversity and habitat, which access countries action towards retaining natural ecosystem and protecting the full range of biodiversity within their border. तो अपने देश में हम किस तरीके से अपने बायोडाइवर्सिटी की रक्षा कर रहे हैं उसके आधार पर जब रैंकिंग बनाई गई तो भारत का जो रैंक है वो 148 आया है, जो कि पाकिस्तान से 21 पोजीशन पीछे है। पाकिस्तान जो है वहां पर 127 पोजीशन पर है और भारत जो है 148 पोजीशन पर है। यानी कि जो 17 गोल्स हैं जिसे हम एसडीजी गोल कहते हैं, यहां पर जो है भारत के द्वारा अभी भी अच्छा प्रदर्शन नहीं किया जा रहा है। यानी कि 2030 की जो समय सीमा है, अगर हम इसी रफ्तार से चलें तो हम ये गोल को अचीव नहीं कर पाएंगे। आइए अब एक और इंपॉर्टेंट न्यूज को यहां पर देख लेते हैं और न्यूज है Punjab, Tamil Nadu, Kerala lead in 2019-20 school grading index. तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है और यहां पर एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा School Performance Index 2019-20 को रिलीज कर दिया गया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा हमारे जितने भी राज्य हैं और यूनियन टेरिटरी हैं, उन सभी में हमारे एजुकेशन को लेकर के क्या काम किए जा रहे हैं, उनकी स्थिति कैसी है, उसको लेकर के एक रिपोर्ट तैयार किया जाता है और यहाँ पर उसके आधार पर राज्यों और यूनियन टेरिटरी को रैंक दिया जाता है। अगर हम रैंक की बात करें तो टॉप 5 स्टेट और यूटीज में सबसे जो ज़्यादा स्कोर मिला है वो पंजाब को मिला है। यानी कि पंजाब में जो ओवरऑल एजुकेशन का सिस्टम है वो यहाँ पर सबसे अच्छा माना जा रहा है। उसके बाद जो है चंडीगढ़ का स्थान आता है जो कि एक यूनियन टेरिटरी है। तो आपको याद रखना है कि यूनियन टेरिटरी में सबसे अच्छा प्रदर्शन चंडीगढ़ के द्वारा किया गया है और राज्यों में जो है सबसे अच्छा प्रदर्शन पंजाब के द्वारा किया गया है। इसके अलावा तमिलनाडु और केरला के द्वारा भी अच्छा प्रदर्शन किया गया है। अगर हम बॉटम 5 स्टेट और यूनियन टेरिटरी की बात करें तो लद्दाख जो है ओवरऑल स्टेट और यूनियन टेरिटरी में सबसे निचले पायदान पे है, यानी कि उसको आखिरी स्थान मिला है। और अगर हम स्टेट की बात करें तो मेघालय को जो है सबसे निचला स्थान दिया गया है स्टेट के मामले में। तो याद रखिएगा कि अगर ये पूछा जाए कि कौन सा स्टेट जो है यहाँ पर सबसे नीचे है तो आपका आंसर होगा मेघालय। लेकिन अगर ओवरऑल पूछा जाए कि सबसे नीचे स्कोर किसको दिया गया है तो यहाँ पर आपका आंसर होगा लद्दाख। लेकिन लद्दाख एक यूनियन टेरिटरी है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है जिसे आपको ध्यान में रखना है, आने वाले एग्जाम के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। आइए अब एक और न्यूज की यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं और न्यूज है Goa government releases film on Shivaji to restore his forts temple. तो यहाँ पर गोवा की सरकार के द्वारा एक short film रिलीज किया गया Chhatrapati Shivaji के ऊपर, और ये short film उनके राज्याभिषेक दिवस की वर्षगांठ पर रिलीज किया गया है। तो आपको याद रखना है कि वो कौन सा स्टेट है जिसके द्वारा Chhatrapati Shivaji पर एक short film release किया गया है। आइए अब इंटरनेशनल Current Affairs को देख लेते हैं और यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आया कि India will contribute to its Act East and Indo Pacific policies, Jaishankar on BIMSTEC Day. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 6 जून को BIMSTEC Day के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। BIMSTEC जिसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, जिसे हम शॉर्ट में BIMSTEC कहते हैं। ये एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पर सेवन मेंबर है। याद रखिएगा कि BIMSTEC में सेवन मेंबर हैं और ये वो मेंबर हैं जो कि बंगाल की खाड़ी के आसपास के देश हैं। तो याद रखना कि BIMSTEC का फुल फॉर्म बार-बार जो है एग्जाम में पूछा जाता है। बहुत सारे लोग जो है BIMSTEC के फुल फॉर्म को नहीं याद कर पाते हैं, तो आपको मैं बार-बार बोल रहा हूं कि BIMSTEC का फुल फॉर्म आप याद कर लीजिएगा। और आपको ये भी याद रखना है कि 6 जून को BIMSTEC Day के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं और इसी दिन जो है भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा ये कहा गया कि भारत जो उसकी पॉलिसी है ईस्ट एशिया और इंडो पैसिफिक के देशों को लेकर के, उसमें वो उसी रास्ते पर आगे बढ़ता रहेगा, सहयोग करता रहेगा। अगर आप यहाँ बात करें BIMSTEC की, तो जो BIMSTEC है वो South and South East Asia के देशों को मिलकर के बनाया गया है। अगर हम इन मेंबर्स की बात करें तो यहाँ पर बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका और इसके अलावा म्यांमार और थाईलैंड जो है इसके सदस्य हैं। तो आपको नाम याद रखना है इन कंट्रीज का कि कौन-कौन से देश जो है BIMSTEC के सदस्य हैं। तो यहाँ पर सातों देशों का नाम मैंने आपको दे दिया है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। करंट में श्रीलंका के पास जो है चेयरमैनशिप है BIMSTEC की।
और उसी की अध्यक्षता में ये मीटिंग अभी परफॉर्म हुआ है। आइए एक और न्यूज को यहाँ पर देख लेते हैं और न्यूज है मिनिमम ग्लोबल कॉर्पोरेट टैक्स को लेकर के। तो यहाँ पर जी सेवन कंट्रीज के द्वारा एक समझौता किया गया है मिनिमम ग्लोबल कॉर्पोरेट टैक्स को लेकर के। आइए देख लेते हैं इस न्यूज को भी। यहाँ पर कहा गया है कि advance economy making up the G seven group have reached a historic deal on the taxing multinational company. तो जो जी सेवन के देश हैं जिसमें US, UK, Germany, France, Canada, Italy और जापान है, उन्होंने एक हिस्टोरिक डील किया है जिसमें उन्होंने मिनिमम ग्लोबल कॉर्पोरेट टैक्स की बात कही है। यहां पर कहा गया है कि जो भी मल्टीनेशनल कंपनियां होंगी उनके ऊपर ये देश एक मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स लागू करेंगे और यहां पर जो टैक्स की सीमा रखी गई है वो है 15%। यानी कि जो जी सेवन के मेंबर हैं वे अपने देश में जो कॉर्पोरेट टैक्स है उसे 15% से नीचे नहीं ले जाएंगे। इसे ही बोला जाता है मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स। इससे ये होगा कि जो देश हैं उनके बीच में जो एफडीआई को लेकर के जो है एक तरीके से क्या होता है, कंपटीशन चलता है। वे अपने देश में इन कंपनियों को लाने के लिए जो कॉर्पोरेट टैक्स है उसे कम करते जाते हैं, जिसके कारण दूसरे कंट्रीज को भी अपने देश में एफडीआई लाने के लिए अपना जो है कॉर्पोरेट टैक्स कम करना पड़ता है। इससे जो है यहां पर छुटकारा मिल जाएगा। यानी कि 15% से नीचे जी सेवन के जो देश हैं वो अपने यहां पर कॉर्पोरेट टैक्स को नीचे नहीं कर पाएंगे। और यहां पर यह भी कहा गया है कि जी ट्वेंटी की मीटिंग जो कि जुलाई में होने वाली है, वहां पर ये जी सेवन देशों के द्वारा इस प्रपोजल को रखा जाएगा कि जी ट्वेंटी के देश भी इसी तरीके के मिनिमम ग्लोबल कॉर्पोरेट टैक्स को अपनाएं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, ध्यान में रखेंगे। यहाँ पर जी सेवन की चर्चा हो रही है, यहाँ पर मैंने जी सेवन के जो कंट्रीज हैं उनका भी नाम दे दिया है और यहाँ पर आपको याद रखना है कि वो कि वो कितना मिनिमम प्रतिशत है जिसको लेकर के यहाँ पर समझौता हुआ है और वो है 15%। आइए अब बैंकिंग एंड फाइनेंस से रिलेटेड न्यूज को देख लेते हैं। यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आया है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसका शीर्षक है SIDBI invites bid from consultant to help set up rupees twenty thousand crore NABFID। यहां पर न्यूज है कि SIDBI on behalf of government has floated request for proposal inviting bids from the consultant to help set up rupees twenty thousand crore DFI called National Bank for Financing Infrastructure and Development. बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है। यहाँ पर NABFID का फुल फॉर्म बताया जा रहा है और वो क्या है, National Bank for Financing Infrastructure and Development.
भारत सरकार के द्वारा इस बैंक को बनाने का योजना बनाया गया है, जो कि हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के जो फाइनेंसिंग है उसके ऊपर काम करेगा। यानी कि हमारे देश में जो बड़े-बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट चल रहे हैं वहां पर पैसा देने के लिए, वहां पर पैसे की कमी ना हो, उसको ध्यान में रख करके NaBFID, जिसे हम National Bank for Financing Infrastructure and Development कह रहे हैं, उसका निर्माण किया जाना है। और उसी को लेकर के सिडबी के द्वारा गवर्नमेंट के बिहाफ में एक रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल इनवाइट किया गया है। और यहां पर आपको यह भी याद रखना है कि जो इनिशियल कैपिटल है NaBFID का, वो होगा 20,000 करोड़। तो सबसे पहले यहां पर आपको इस बैंक का नाम याद रखना है, कितने कैपिटल से जो है इसका निर्माण किया जाएगा इसको याद रखना है। अगर हम इस बैंक की बात करें तो parliament in March cleared National Bank for Financing Infrastructure and Development Bill 2021 to support the development of long term non recourse infrastructure financing in India. तो यहां पर कहा जा रहा है कि ये जो बिल है इस बैंक को बनाने के लिए उसे मार्च में ही क्लियर कर दिया गया था पार्लियामेंट के द्वारा। और जैसा कि मैंने कहा कि इस बैंक को बनाने के पीछे जो मेन मकसद है वो है कि जो लॉन्ग टर्म इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं उनमें जो है पैसे लगाया जा सके। आइए अब कुछ स्पोर्ट्स न्यूज को देख लेते हैं। और यहां पर एक न्यूज आया है कि Dutch Sifan Hassan set new women 10,000 metre world record. तो नीदरलैंड की सिफान हसन के द्वारा एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया गया है 10,000 मीटर दौड़ में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज हो जाता है ये। यहाँ पर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया गया है। आपको याद रखना है कि इस खिलाड़ी का नाम क्या है। इनका नाम है सिफान हसन, जो कि नीदरलैंड की हैं। यहाँ पर हमारे देश से रिलेटेड एक न्यूज है जिसे हम देख लेते हैं। यहाँ पर न्यूज आया है कि national inter state meet at two venue. तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि 68 national inter state athletics championship will be held at two venue in Patiala. तो 60 national inter state athletics championship यहां पर पटियाला में होने वाला है और इसके लिए दो वेन्यू सेलेक्ट किए गए हैं। एक है the National Institute of Sports, दूसरा है पंजाब यूनिवर्सिटी ग्राउंड। तो याद रखिएगा कि 60 national inter state athletics championship 25 जून से 29 जून तक पटियाला में होगा और यहां पर आपको वेन्यू का नाम भी याद रखना है। अगर हम इस इवेंट की बात करें तो यहां पर कहा जा रहा है कि the event will be last qualification opportunity for athletics for the Tokyo Olympic. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। और यहां पर कहा गया है कि एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा Sri Lanka, Bangladesh, Chinese Taipei, Malaysia, Kazakhstan के खिलाड़ियों को भी इस कंपटीशन में बुलाया गया है। तो इंपॉर्टेंट न्यूज है और आपको याद रखना है कि इन किन किन देशों से एथलेटिक्स को जो है यहाँ पर निमंत्रित किया गया है। आइए अब आज के इंपॉर्टेंट डे के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। और आज 7th जून है और आज के दिन को हम वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो याद रखिएगा 7th June world food safety day. और यहाँ पर मैंने आपको थीम के बारे में जानकारी दे दी है और इस बार का वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे का थीम है safe food today for a healthy tomorrow. तो थीम को जरूर याद रखना है, एग्जाम में थीम को पूछा जाता है। अगर हम वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे के हिस्ट्री की बातें करें तो इसे जो है 2018 में इंट्रोड्यूस किया गया था by the United Nation General Assembly. World Food Safety Day is aimed at elevation and eventually eradicate the food borne disease across the world. तो जो गंदे खाने से जो डिजीज होती हैं उसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे को सेलिब्रेट किया जाता है। तो याद रखिएगा इसे 2018 में इंट्रोड्यूस किया गया था और यहाँ पर मैंने जो थीम दिया है उसे भी आप यहाँ पर याद रखें। आइए अब आज के इंपॉर्टेंट फैक्ट के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। जैसा कि पहले न्यूज में हमने Sustainable Development Goal के बारे में चर्चा की थी, तो यहाँ पर मैंने आपको उसी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं। जैसा कि मैंने कहा कि Sustainable Development Goal United Nation के द्वारा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के 17वें मीटिंग में जो है 2015 में एडॉप्ट किया गया था। जैसा कि मैंने कहा कि यहाँ पर जो है 17 गोल्स हैं जिसे हम ग्लोबल गोल्स के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा 169 एसोसिएटेड गोल भी जो है यहाँ पर रखे गए हैं यूएन के सदस्यों के लिए, जिसे कि 2030 तक अचीव करना है। यहाँ पर मैंने आपको लिस्ट दे दिया है कि वो कौन-कौन से गोल हैं जिसे कि 2030 तक दुनिया के देशों को पूरा करना है। सारे के सारे 17 गोल्स का मैंने यहाँ पर आपको नाम दे दिया है। आइए अब आज के Current Affairs को आधार बना करके कुछ Practice Question की यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। तो आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1 को। क्वेश्चन नंबर 1 है, what is the rank of India in Sustainable Development Goal report released by United Nation? और आपके ऑप्शन हैं 115, 116, 117, 118। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को। और क्वेश्चन नंबर 2 है, in which year Sustainable Development Goal were adopted by member country of the United Nation? और आपके ऑप्शन है 2012, 2013, 2014, 15। क्वेश्चन नंबर तीन है, what is the rank of India in environmental performance index? और आपके ऑप्शन है 165, 167, 168, 170। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। और क्वेश्चन नंबर फोर है, which state leads in national school performance index according to the union ministry of education? और आपके ऑप्शन है पंजाब, नागालैंड, राजस्थान, ओडिशा। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। और क्वेश्चन नंबर फाइव है, which state lag behind in the national school performance index according to the union ministry of education? तो यहां पर मैंने स्टेट का नाम लिया है और आपके ऑप्शन है लद्दाख, मेघालय, छत्तीसगढ़ और बिहार। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से इसका आंसर दीजिएगा। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। और क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which state government has release a short film on Chhatrapati Shivaji? और आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, गोवा, मध्य प्रदेश और कर्नाटका। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। और क्वेश्चन नंबर सेवन है, BIMSTEC day celebrated on fifth June, six June, seven June and first June. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही ध्यान से इसका आंसर दीजिएगा। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। और क्वेश्चन नंबर एट है, what is the theme of world food safety day 2021? और आपके ऑप्शन है safe food today for a healthy tomorrow, दूसरा है सेफ फूड, तीसरा है सेफ फूड फॉर टुडे और चौथा है नॉन ऑफ द एबव। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। और क्वेश्चन नंबर नाइन है, which country of the South East Asia are the member of BIMSTEC? और आपके ऑप्शन है म्यांमार, चाइना, इंडोनेशिया, मलेशिया। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। और क्वेश्चन नंबर टेन है, Sifan Hassan is a player of which country? और आपके ऑप्शन है Australia, Netherland, Canada and none of this. तो ये दस क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं आज के Current Affairs पर आधारित, और मैं आशा करता हूं कि आप दस में दस का स्कोर करेंगे। सारे लोगों को इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। आशा करता हूं कि आपको आज का ये डेली Current Affairs पसंद आया होगा। अगर आपको ये अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करेंगे। तो मिलते हैं Current Affairs के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।